Good morning students, YouTube channel India Old Days में एक बार फिर से आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में मध्यकालिन भारत के बारे में जानकरी प्राप्त करेंगे तो देखेगे student YouTube channel India Old Days पे हम आपको प्राचीन कालीन भारत और मद्धे कालीन भारत और आधवनिक भारत के त्यास के बारे में पढ़ाएंगे तो हमने प्राचीन कालीन भारत के बारे में भी काफी वीडियोज बनाए हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं और आज से हम मध्यकालिन भारत के बारे में भी आपको पढ़ाना प्रारम कर रहे हैं तो देखे सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि मध्यकालिन भारत है ये कहां से स्टार्ट होता है किस समय से स्टार्ट होता है इसमें कौन-कौन से काम होते हैं कौन-कौन से राजवन साते हैं ठीक है तो इन सबी बातों के बारे में हम पढ़ेंगे तो देखेगा मध्यकालिन भारत के बारे में जानकारी तो देखेगा मध्यकालिन भारत का समय ह ये 36 स्थाबदी से लेकर 16 स्थाबदी तक माना जाता है, इसे दो बागों में बाजित हम कर सकते हैं, ताकि पढ़ने में आसानी रहे, तो देखेगा पहला भाग है प्रारंबिक मध्य यूगिन काल और दूसरा है गत मध्य यूगिन काल या फिर इसको हम प्रारंबिक आधुनिक काल भी कह सकते हैं ठीक है तो देखेगा जो प्रारंबिक मध्यकाली जो यूग है ये देखेगा ये काल 26 ताबदी से लेकर 13 ताबदी तक और 1526 इस्विश में जो मुगल समराजे की सुरुआत होई थी उसके साथ ये समापत हो जाता है ठीक है और फिर जो आपका गत मध्ययूगीन काल है इसमें 16 आता है उसके बारे में जानकारी प्रात की जाती है ठीक है तो देखेगा पहले है आपका जो प्रारंबिक मध्यकाली यूग ये ये है जो आठवी स्ताबदी से ग्यार्वी स्ताबदी तक माना गया है और मध्यकाल को लेकर तो इधियासकारों के बीच काफी मतवेद रहे ह गुप्त समराजे के पतन के बाद और दिल्ली सल्टनत के सुरू होने के बीज भारत कई छोटे राजियों में बंटा हुआ था ठीक है इस समय में सबसे महतोपुन गुर्जरपर्तिहार पाल और राश्ट्र कूट समराजे की बीज जो त्रिपक्सिय संगर्स है वेहुआ और भारत पर मुस्लिम आकरमन का प्रारम रहा था ठीक है अब के होता है कि इसी दोर के कुछ जो राजवन्स है उन्होंने भारत में सासन किया था और वो इस प्रकार से है जिनके बारे में हम आगे के वीडियोज में हम आपको अलग-अलग राजवन्सों के बारे में चोल चोल राजवन्स पस्चिमी राजवन्स पूर्वी गंगवन्स होसल राजवन्स काकतिय वन्स सेंद राजवन्स परमार राजवन्स और करनाट वन्स तो ये किस काल में थे राजवन्स प्रारम बित मध्ययूगिन काल में इनके बारे में हम आपको आगे विस्तार से प अकर्मनों में तेजी हुई थी इनके बारे में भी हम आपको आगे के वीडियो में बताएंगे अच्छे से दिल्ली सल्तनत गुलाम राज वन साया था खिलजी वन साया तुगलक वन साया सयद वन साया लोधी वन साया और साती सात विजे नगर समराजय का उदे हुआ मंगोल कर्मन हुए दिल्ली सल्तनत का पतन हुआ मुगलवन साया फिर मराठों का उतकर्स होता है और इसके बाद यूरोप ये सक्तियों का उद्ध्य होता है अब देखेगा ये यूरोप ये सक्तियों का उद्ध्य इसको हम आधुनिक भारत में वैसे लेते हैं लेकिन वैसे देख ठीक है तो देखेगा यहां हमने आपको शोट रूप में मध्य काले इन भारत के बारे में बताया है और इनके जो मैन मैन पॉइंट है वो आपको समझाए हैं आगे की वीडियो में इनके बारे में विस्थार से हम बताएंगे और यह दि हमारे वीडियो में आपको कोई कमी ल निवाद